नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है विनीत सागर। अब तक आपने ये न्यूज़ सुना होगा, ये ऑफिशियल हो चुका है, एलोन रीव मस्क Twitter खरीदने वाला है 44 बिलियन डॉलर्स के लिए। तो Elon Musk Twitter के नए ऑनर बनने के बाद Twitter में क्या-क्या चेंजेस एक्सपेक्टेड है ये हम डिस्कस करेंगे आज इस वीडियो में। वैसे दोस्तों Twitter ने ये कंफर्म किया है कि कंपनी का सेल होगा to Tesla chief Elon Musk for US dollar 44 billion. Elon Musk last week ये रिवील किया था कि उन्होंने 46.5 बिलियन यूएस डॉलर्स इकट्ठा किया है Twitter खरीदने के लिए। Twitter का को founder Jack Dorsey mister Musk का ये डिसीजन को सपोर्ट किया है। वैसे Twitter ने ये कंफर्म किया है about the sale of the company to Tesla chief Elon Reeve Musk for US dollar 44 billion. Now Elon Musk last week ये रिवील किया था कि इन्होंने 46.5 बिलियन यूएस डॉलर्स इकट्ठा किया है Twitter खरीदने के लिए। Twitter का को फाउंडर जैक डोर्सी मस्क का ये डिसीजन को सपोर्ट किया है, बट कुछ एनालिस्ट एंड एक्टिविस्ट ने ये पॉइंट आउट जरूर किया है कि अब से ज्यादा फोकस होगा अटेंशन एंड प्रॉफिट मेकिंग में rather than promoting healthy online conversations. पर देखिए दोस्तों, Elon Musk का जो प्लान है ये सुन के ये नहीं लग रहा है कि Twitter में आगे से हेल्थी ऑनलाइन कॉन्वर्सेशंस नहीं होगा। लेटेस्ट डील के हिसाब से हर एक शेयर होल्डर ऑफ Twitter को 54.20 यूएस डॉलर मिल जाएगा एक एक शेयर के लिए, जो वो पहले से Twitter में ऑन करते थे। वैसे Twitter इंक का जो शेयर प्राइस है वो भी रिसेंटली राइज हुआ है अप टू 6%। अप्रैल 25 के हिसाब से एक शेयर का वैल्यू है 52 डॉलर। तो क्या-क्या चेंजेस एक्सपेक्टेड है Twitter में Elon Musk के आने पर? वैसे Elon Musk की तरफ से कोई ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं हुआ है कि ये सारे चेंजेस होगा Twitter में, पर देखिए उन्होंने अपने ट्वीट्स के थ्रू जरूर कुछ हिंट दिया है। फॉर एग्जाम्पल, कुछ दिन पहले इन्होंने ट्वीट किया था, free speech is the bedrock of a functioning democracy and Twitter is the digital town. देखिए आपको पता है आजकल मैक्सिमम जो व्यूज है, ओपिनियंस है, अनाउंसमेंट्स है, वो सब Twitter के थ्रू होता है। काफी सारे इंपॉर्टेंट पर्सनालिटीज का Twitter अकाउंट भी है और Twitter क्या करते हैं, कंटेंट मॉडरेशन करते हैं। मतलब Twitter में जो कंटेंट मॉडरेटर्स बैठा हुआ ना, वो ज्यादा इंटरवेन करते हैं जब कोई इंपॉर्टेंट ट्वीट्स आता है। तो Elon Musk ने ये बोला है इस तरह कंटेंट मॉडरेशन नहीं होना चाहिए, जिनको जो बोलना है वो बोल सकते हैं और कोई कंटेंट मॉडरेशन नहीं होगा। इसका मतलब ये है फ्री स्पीच इंश्योर करेंगे Twitter में। और कुछ लोग तो ये भी कह रहा है Elon Musk Twitter खरीदने का मेन रीजन ये है कि वो कंटेंट मॉडरेशन को खत्म करना चाहता है और फ्री स्पीच को इंश्योर करना चाहता है। अगला है, Elon Musk ने रिसेंटली ये भी ट्वीट किया था, do you want an edit button. देखिए अभी के हिसाब से Twitter में एडिट बटन नहीं है। अगर आपने कुछ गलत टाइप किया या आप कुछ एडिट करना चाहते हो आपने जो लिखा है, तो आपके पास एक ही ऑप्शन है, आप उस ट्वीट को डिलीट कर सकते हो। पर डिलीट करने से क्या होगा, उस ट्वीट के नीचे जितने रिप्लाईज आए होंगे वो सारे एक साथ डिलीट होगा। पर एडिट बटन रहने से आप अपने जो ट्वीट है उसे एडिट करके लिख सकते हो, कोई भी जो एरर आया होगा उसे आप करेक्ट कर सकते हो।
ये एडिट बटन अभी के हिसाब से Twitter में नहीं है। वैसे Twitter का वाइस प्रेसिडेंट जे सुलिवान ने ये बहुत बार बोला भी है कि the most requested Twitter feature for many years है एडिट बटन इंट्रोड्यूस करने का। तो Elon Musk हो सकता है जैसे Twitter टेक ओवर करेंगे सबसे पहले एडिट बटन इंट्रोड्यूस करेंगे। अगला है Twitter's algorithm should be open source. Algorithm का मतलब क्या होता है? Piece of code that determines the priority in which tweets get served up to users. For example YouTube algorithm के बारे में आपने सुना होगा। यूट्यूब में आप जिस टाइप का वीडियोस अक्सर देखते हो सिमिलर वीडियोस का रिकमेंडेशंस आता है आपका होम पेज पर, भले आपने कोई चैनल को सब्सक्राइब नहीं भी किया हो, सिमिलर टाइप ऑफ वीडियोस का रिकमेंडेशंस आपको आएंगे। ये ऑटोमेटिकली आता है यूट्यूब की तरफ से। कभी-कभी यूट्यूब रैंडम रिकमेंडेशंस भी भेजते हैं ये चेक करने के लिए आप इंटरेस्टेड है या नहीं। अगर वो रैंडम रिकमेंडेशंस को भी अगर आप देखना शुरू करोगे तो उसी टाइप का सिमिलर वीडियोस आपको भेजना शुरू करेंगे यूट्यूब। ये ऑटोमेटिकली होता है। पर Twitter में क्या होता है दोस्तों, आपने शायद ध्यान दिया होगा, कभी-कभी आपका होम पेज पर भले आपने किसी पर्सनालिटी को फॉलो नहीं भी किया हो, तभी उनका ट्वीट आपके होम पेज पर आता है। उसका कोई क्राइटेरिया नहीं है। कहने का मतलब है वो ओपन सोर्स एल्गोरिथम नहीं, नहीं है, कोई ना कोई उसे कंट्रोल कर रहा है, कोई ना कोई Twitter में बैठ कर कोई ट्वीट को ज्यादा पब्लिसिटी देने की कोशिश करता है। For example last US presidential elections में फेसबुक के अगेंस्ट इस तरह एक एलिगेशन आया था कि वो फॉरेन प्रोपेगेंडा को ज्यादा फ्यूल कर रहा है करके। मतलब यूएस प्रेसिडेंशियल इलेक्शन के टाइम पर डोनाल्ड ट्रंप के अगेंस्ट जो फॉरेन प्रोपेगेंडा चल रहा था फेसबुक के थ्रू, उसे फेसबुक ने मैक्सिमम पब्लिसिटी दिया करके फेसबुक के अगेंस्ट एलिगेशन था। तो इसी तरह Twitter में नहीं होने देंगे, ये Elon Musk ने बोला है। मतलब Twitter किसी को भी ज्यादा प्रायोरिटी नहीं देंगे, हर एक इंडिविजुअल अकाउंट का जो ट्वीट है उसे इक्वल इंपॉर्टेंस दिया जाएगा। अगला है टैकलिंग क्रिप्टो करेंसीज। क्या Elon Musk जो खुद एक क्रिप्टो करेंसी प्रमोटर है, उन्होंने रिसेंटली ये बोला था that top priority would be eliminating the spam and scam bots and the bot armies that are on Twitter. इसका मतलब क्या है? देखिए आप सबको पता है Twitter में फेक Twitter हैंडल्स बहुत है जो फेमस पर्सनालिटीज को इम्पर्सनेट करते हैं। तो आजकल ऐसे कई सारे फेक Twitter हैंडल्स हैं जो क्रिप्टो मार्केट के जो फेमस पर्सनालिटीज है ना, इन्हें इम्पर्सनेट करके आके कुछ ऑफर्स देते हैं, प्रमोशंस करते हैं और ऐसा बोलते हैं कि हम क्रिप्टो कॉइन्स फ्री में दे रहे हैं, आके खरीद लो। तो इस तरह का कई सारे स्कैम्स चलते हैं Twitter के थ्रू भी। और डॉग कॉइन का को founder Billy Markus, Doge coin तो आपने सुना होगा, one of the important crypto coin है जिसे Elon Musk ने खुद प्रमोट किया था। तो डॉग कॉइन का को founder Billy Markus recently Twitter support team को ये कंप्लेन भी किया था about the platform being flooded with give away crypto scams. मतलब Twitter के थ्रू कई सारे क्रिप्टो स्कैम्स चल रहा है करके बिली मार्कस ने कंप्लेन किया था। तो Elon Musk ने ये बोला है उनका टॉप प्रायोरिटी यही रहेगा इन सारे स्पैम एंड स्कैम बोट्स को कंप्लीटली एलिमिनेट करने का। और इन्होंने एक सॉल्यूशन भी प्रपोज किया है।
To authenticate all real humans और to have accounts overtly linked to other personal identifiers. वो सारे ह्यूमन अकाउंट्स को दूसरे पर्सनल आइडेंटिफायर्स के साथ लिंक करेंगे, लाइक फ़ोन नंबर के साथ, ईमेल एड्रेस के साथ, फोटो के साथ, एक्सेट्रा। पर देखिए दोस्तों, ये सब करने के बाद भी स्कैम्स होगा, ये बात आपको पता है, क्योंकि लोग आजकल बहुत स्मार्ट है। Smart in the sense in a negative way smart है, ठीक है। अब मैं आपको एक इंटरेस्टिंग न्यूज दिखाऊंगा। Someone makes a crypto called Elon Musk buys Twitter, price jump 6000%। देखिए, एक फेक क्रिप्टो क्रिएट किया किसी ने called Elon Musk buys Twitter और इसका प्राइस 6000% इंक्रीज हो गया। देखिए दोस्तों, जो कि एक स्कैम है ये, तो आप समझ सकते हो एक स्कैम से क्या-क्या कर सकता है। फाइनली ट्रम्प्स रिटर्न। देखिए, आप सबको पता होगा last year US Capitol riots के बाद डोनाल्ड ट्रंप का अकाउंट परमानेंटली सस्पेंड किया था Twitter से, फेसबुक से, इंस्टाग्राम से, स्नैपचैट से। उनका कहना यह था कि डोनाल्ड ट्रंप का अकाउंट रहने से risk of further incitement of violence है, इसलिए डोनाल्ड ट्रंप को परमानेंटली सस्पेंड किया था इन सारे अकाउंट से। वैसे अब Elon Musk Twitter को खरीद रहे हैं, तो हो सकता है वो Donald Trump the former US president का अकाउंट रीइंस्टेट करे। पर ट्रंप ने पहले से बोल रखा है कि वो ये माइक्रो ब्लॉगिंग प्लेटफॉर्म को कभी भी रीजॉइन नहीं करेंगे। उनका अपना एक प्लेटफॉर्म है, ट्रूथ सोशल प्लेटफॉर्म, इसी में जुड़े रहेंगे करके। पर हो सकता है Elon Musk Twitter को खरीदने के बाद डोनाल्ड ट्रंप अपना डिसीजन बदल दे। तो दोस्तों, ये सारे एक्सपेक्टेड चेंजेस है Elon Musk के टेक ओवर के बाद। Now Elon Musk के बारे में थोड़ी सी हिस्ट्री। फोर्ब्स के हिसाब से Elon Musk richest man in the world है with a nearly 279 billion dollar fortune. इनका majority of money Tesla stock में और स्पेस एक्स में टाइड अप है। 17% of electric car company Tesla को ये ऑन करता है और टेस्ला इलेक्ट्रिक कार कंपनी का वैल्यूएशन है 1 ट्रिलियन डॉलर्स का। Elon Musk की फॉर्चून जर्नी एक्चुअली शुरू हुआ था 1999 में, जब इन्होंने जिप2 करके एक ऑनलाइन मैपिंग कंपनी बेच दिया था 307 बिलियन डॉलर्स के लिए। फिर इन्होंने पेपाल शुरू किया। पेपाल क्या करता था? It was an internet service that bypassed the banks and also allowed customers to pay directly to businesses. बहुत पहले क्या होता था दोस्तों, अगर हमें कोई भी बिजनेस के लिए पे करना है तो बैंक के थ्रू पेमेंट करना पड़ता था। आजकल आपको मालूम है कई सारे थर्ड पार्टी प्लेटफॉर्म्स अवेलेबल है, तो उसी तरह एक प्लेटफॉर्म था पेपाल, जिसे आप डायरेक्टली बिजनेसेस के लिए पे कर सकते थे। पेपाल एक सक्सेसफुल कंपनी था। इसके बाद आपको पता है इन्होंने स्पेस एक्स, टेस्ला जैसे कंपनी शुरू किया और आप Elon Musk कहाँ पे, आप सबको मालूम है, he is the richest man in the world. तो दोस्तों that's end of it. अगर आपको एलोन रीव मस्क के बारे में कंप्लीट डिटेल्स जानना है, उनके जर्नी ऑफ स्पेसएक्स के बारे में, अर्ली फेलियर्स के बारे में, टेस्ला के बारे में, हाइपरलूप के बारे में, अदर मेजर कंपनीज के बारे में, तो आप हर्षित द्विवेदी नाम के साथ Elon Musk सर्च कीजिए, आपको ये वीडियो मिल जाएगा। Thank you for watching. Bye bye, have a nice day.